नमस्कार स्टूडेंट, अब हम बात करेंगे Token bus की, ठीक है। तो token bus generally related to bus topology, ठीक है। तो इसका जो स्टैंडर्ड होता है I triple E के द्वारा जो जो एसोसिएशन है उसके द्वारा जो दिया गया है वो 802.4 है ना, ये स्टैंडर्ड है इसके लिए, ठीक है। I triple E eight zero two point four, जैसा कि प्रीवियस वीडियो के अंदर मैंने आपको I triple E की फुल फॉर्म भी बताई थी, ठीक है। और ये फुल फॉर्म आपकी institute of electrical and electronic engineers है, ओके। और ये एक एसोसिएशन है जो इसको एक मान्यता दी है स्टैंडर्ड्स के रूप में 802.4। जनरली ये Token bus topology होती है आपकी, ओके। तो देखिए Token bus topology में क्या होता है कि जैसे ये एक आपका मीडिया है, कोई भी वायर है आपका, है ना, इस तरह से कोएक्सियल केबल आपकी जनरली अपन, और यहाँ पर ये सारे कंप्यूटर्स हैं, स्टेशन है आपके, है ना, इस तरह से कनेक्टेड है आपके, क्लियर। चलिए, तो ये सारे नोड या स्टेशंस कह सकते हैं जिनके बीच में कम्युनिकेशन होगा आपका, ठीक है, मैसेजेस का। तो ये जो कम्युनिकेशन होगा वो एक बस के यानी लीनियर फॉर्मेट में होगा आपका, ठीक है। ये दोनों किनारे जो होते हैं वो आपस में कनेक्टेड नहीं होंगे, यदि कनेक्टेड होंगे तो फिर वो आपकी रिंग टोपोलॉजी बन जाएगी, है ना। तो यहाँ पर ये ऐसे ही रहेगा आपका, क्लियर। ये दोनों के दोनों टर्मिनल पॉइंट्स होंगे आपके, और यहाँ पर टी कनेक्टर्स होंगे जिनसे ये आपस में कनेक्टेड होंगे, ठीक है। बी एन सी कनेक्टर्स बोलते हैं उनको, टी कनेक्टर्स को, B N C T connector और ये B N C terminator, okay, ऐसे। अब होता क्या है, कोई भी स्टेशन मैसेज पास करना चाहता है तो वो मैसेज आपस में ये इसके अलोंग जो भी आपका चैनल्स हैं वहाँ पे भेज सकते हैं। अब एक्चुअल में होता क्या है, ये जो स्टेशंस होते हैं, ठीक है ना, तो इन स्टेशन के बीच में एक तरह से वर्चुअल रिंग बनती है, ठीक है। ये ऐसे वास्तविक नहीं होता लेकिन एक वर्चुअल रिंग बनती है ऐसे, ठीक है ना। तो ये एक तरह से रिंग की तरह, और इस वर्चुअल रिंग के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे मानते हैं कि जो भी शॉर्ट मैसेज होता है, जो टोकन होता है वो सर्कुलेट होता है आपका, ठीक है, इस तरह से। तो इसका डायरेक्शन भी यही होगा, यूनिडायरेक्शनली होगा। अब लगता तो अपने को ये है कि ये वास्तव में बस टोपोलॉजी है, लेकिन जो सर्कुलेशन होगा तो वहाँ वर्चुअल रिंग बनती है आपकी, और उस वर्चुअल रिंग के अकॉर्डिंग वो जो आपका टोकन होता है वो इस तरह से पास होता है। तो जो इसकी आ, कह सकते हैं टर्मिनोलॉजी है या मैसेज कैसे जाएगा वो सारा का सारा Token रिंग की तरह है, लेकिन इसका फिजिकल स्ट्रक्चर जो है वो आपका एक लीनियर ऑर्डर में होता है, जिसे अपन Token bus कहते हैं या Token bus topology कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये भी क्या होता है कि Token bus जो है ये भी एक स्टैंडर्ड है आपका, I triple E eight zero two point four standard है आपका, ठीक है। लेकिन इसके अंतर्गत एक वर्चुअल रिंग बनती है लैन के अंदर, लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर, और उस वर्चुअल रिंग के अकॉर्डिंग वहाँ पे मैसेज आपका पास होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो फिजिकल मीडिया है, है ना, बस के अंदर हो सकता है, ट्री टोपोलॉजी में हो सकता है, ठीक है। और जनरली ये सारे के सारे कोएक्सियल केबल्स को यूज करते हैं, ठीक है, ऐसे।
अब इसमें भी जैसे कोई मैसेज भेजना है, जैसे ये स्टेशन इसको मैसेज भेजना चाहता है तो ये क्या करेगा, जो token यहाँ पे सर्कुलेट होता रहता है, ठीक है, जिसे अपन कह सकते हैं कि एक शॉर्ट मैसेज होता है, ठीक है, एक Token. जनरली हमने बात की थी कि थ्री बाइट्स का ये होता है, इसकी जो फ्रेम साइज़ होती है वो थ्री बाइट्स होती है। तो ये Token सर्कुलेट करता रहेगा यहाँ पर, ठीक है, इस वर्चुअल रिंग में। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ वर्चुअल रिंग की, ओके, एक्चुअल में रिंग नहीं है, लेकिन ये ऐसे माना जाता है कि ये ऐसी रिंग होती है, ओके। तो वर्चुअल रिंग कोई रिंग की तरह ये आपस में कनेक्टेड नहीं है, ओके। तो एक वर्चुअल रिंग बनी हुई होती है, वास्तविक जैसी लगती है लेकिन होती नहीं है। तो उसमें ये सर्कुलेट करता रहेगा। जिस स्टेशन को मैसेज भेजना है वो Token को सीज कर लेगा और उस Token को सीज करके फिर वो मैसेज, वो रिसीवर जो भी होगा या जो उसका डेस्टिनेशन स्टेशन होगा उसके लिए वो मैसेज भेजेगा। तो हर स्टेशन क्या करेगा, उस मैसेज को चेक करेगा, यदि उसके लिए वो मैसेज होगा तो वो वहीं पे एक्सेस कर लेगा और एक नया Token रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो अपन यहाँ पर ऐसे भी कह सकते हैं कि किसी भी स्टेशन को यदि कोई मैसेज भेजना है तो उसके पास क्या होगा, एक Token होगा और वो Token के साथ अपने मैसेज को वहाँ से रिलीज करेगा और इस तरह से वो मैसेज वहाँ पे जाएगा। अब सपोज कीजिए उसके पास मैसेज नहीं है तो वो Token क्या होगा, एक स्टेशन से दूसरे, दूसरे, तीसरे, इस तरह से आगे से आगे, आगे से आगे वो Token आपका सर्कुलेट होता रहेगा, ठीक है, विदाउट एनी मैसेज। और जिसको मैसेज भेजना है तो वो उस Token को सीज कर लेगा और उसके साथ मैसेज डाल देगा और वो मैसेज इस तरह से आपका वहाँ पे आगे से आगे नेक्स्ट स्टेशन को पास कर दिया जाएगा और जिस स्टेशन के लिए वो पर्टिकुलर मैसेज होगा, ठीक है, वो उसको एक्सेस कर लेगा और एक वहाँ से नया Token रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो इस तरह से ये ट्रांसमिशन आपका होता है। तो ये जो Token bus जो है आपकी मैकेनिज्म, इसे try I triple E sorry I triple E eight zero two point four standard है ना के नाम से भी जनरली अपन जानते हैं, ओके, इस तरह से। अब यदि हम यहाँ पे बात करें कि एक्चुअल में Token रिंग और Token bus इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, ठीक है, तो सिंपल सा डिफरेंस यहाँ पर अपन ये बता सकते हैं कि सबसे पहले कि Token रिंग जो स्टैंडर्ड होता है वो आई आप, आपका I triple E eight zero two point five standards को फॉलो करता है और ये जो होता है वो I triple E, ठीक है, eight zero two point four को ये सपोर्ट करता है, ठीक है। दूसरा यदि अपन यहाँ पर बात करें तो इसके अंतर्गत Token जो होता है वो पास होता है ना, तो वो एक फिजिकल रिंग बनी हुई होती है, इससे वास्तविक एक रिंग टोपोलॉजी होती है और उस रिंग टोपोलॉजी के अंदर वो आपका मैसेज सर्कुलेट होता है। जबकि इसमें क्या होता है, रिंग आपकी जो होती है वो वर्चुअल होती है, ठीक है, तो एक वर्चुअल रिंग होती है आपकी और उस वर्चुअल रिंग के अंदर वो Token आपका क्या होता है, सर्कुलेट होता है, ठीक है। यानी जो लोकल एरिया नेटवर्क होता है, लोकल एरिया नेटवर्क के अंतर्गत यदि अपन बात करें Token रिंग की, तो Token रिंग में तो वास्तव में एक रिंग होती है आपकी, रिंग टोपोलॉजी होती है और उसके अंदर ये Token इस तरह से आपका सर्कुलेट होता है। जबकि Token bus में क्या होता है, लैन के अंतर्गत कोई किसी तरह की रिंग टोपोलॉजी नहीं होती है, एक वर्चुअल रिंग बनती है आपकी और उस वर्चुअल रिंग के अकॉर्डिंग वहाँ पर मैसेज आपका क्या होता है, सर्कुलेट होता रहता है, ठीक है, इस तरह से। तो <clears throat> एक तरह से यदि अपन यहाँ पर Token Ring के अंतर्गत एक बात और करें तो ये जो रिंग टोपोलॉजी होती है आपकी, जो आपस में सारे कंप्यूटर कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, कई बार ये स्टार टोपोलॉजी की तरह भी होता है यहाँ पर, है ना, स्टार टोपोलॉजी भी यहाँ पर इनके फीचर्स को ये सपोर्ट करती है आपकी, ठीक है। और यदि हम यहाँ पर बात करें, ठीक है ना, इस पर्टिकुलर जो Token bus के अंतर्गत, तो जैसा कि हमने बात की थी बस टोपोलॉजी तो ये होती है, लेकिन ये ट्री टोपोलॉजी को भी सपोर्ट करती है आपकी, ठीक है, इस तरह से। तो ये कुछ इसके अंदर का डिफरेंस है आपके, जो आप यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंसेस आपके हैं। इसमें हम जनरली एक और डिफरेंस भी बता सकते हैं कि जो टोकन आपका इस तरह से जो सर्कुलेट होता है, है ना, तो उस टोकन का अपन टाइम जो होता है वो यहाँ पर अपन कह सकते हैं, एक कैलकुलेट कर सकते हैं कि रिंग टोपोलॉजी के अंतर्गत वो कितना टाइम वहाँ पे लेगा, ठीक है, उसका कैलकुलेट, कैलकुलेशन अपन कर सकते हैं। जबकि यहाँ पर कैलकुलेशन हम जनरली उसका नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें वर्चुअल रिंग होती है, आपस में कोई रिंग टोपोलॉजी तो होती नहीं है, तो इस तरह से उस टोकन का टाइम एक तरह से कैलकुलेट करना फिजिबल नहीं होता है। But in case of Token Ring आप टाइम उसका चेक कर सकते हैं, यानी feasible the calculation, feasible the calculation the time, okay. But in this Token bus not feasible to calculate the token time, है ना, सर्कुलेशन टाइम जो होता है वो अपन यहाँ पे नहीं कर सकते। तो इन दोनों वीडियोस के अंदर आपको ये बात क्लियर हो गई होगी कि Token Ring होती क्या है, Token bus होता है क्या है, ठीक है। I triple E eight zero two point five और I triple E eight zero two point four दोनों स्टैंडर्ड्स के बीच में डिफरेंस भी समझ में आ गया आपको। और इस वीडियो के अंदर जनरली हमने जो फोकस किया था वो Token bus, जो एक वर्चुअल रिंग होती है आपकी, एक्चुअल में कोई रिंग बनी नहीं होती है, लेकिन एक वर्चुअल रिंग की तरह यहाँ पर ये काम होता है। इसमें भी यूनिडायरेक्शनल टोकन आपका सर्कुलेट होता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको इन दोनों वीडियो से I triple E eight zero two point four and five दोनों स्टैंडर्ड्स क्लियर हो गए होंगे। Thank you.